Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ अपना A M skin care routine share करूंगी। इसमें ऐसे कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो मैं अपने P M skin care routine में भी फॉलो करती हूँ। तो इन प्रोडक्ट्स से मुझे अपने फेस पे क्या-क्या चेंजेस दिखे हैं वो मैं आगे वीडियो में बताऊँगी, तो वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहले मैं अपने फेस को क्लेंस करती हूँ। उसके लिए मैं यूज़ करती हूँ डर्मा को one percent niacinamide face wash. इसको मैं ऑलमोस्ट वन मंथ से यूज़ कर रही हूँ। अगर आपकी एक्ने प्रॉन या oily skin है तो इसको डेफिनेटली ट्राई करना। ये फेस को डीपली क्लेंस करता है, पोर्स को क्लीन कर देता है। अगर आपके फेस पे ऑयल आता है तो वो भी कम हो जाएगा, एक्ने मार्क्स रिड्यूस हो जाएंगे। एंड फेस वॉश आपको सिक्सटी सेकेंड्स तक करना चाहिए, तभी आपके फेस से डर्ट एंड ऑयल रिमूव होगा। एंड इसी फेस वॉश को मैं अपने A M and P M routine में फॉलो करती हूँ। इसके बाद मैं Plum green tea toner use करती हूँ। ये मेरी सेकंड बॉटल है एंड इसको तब से यूज़ कर रही हूँ जब से मैंने अपना स्किन केयर शुरू किया था। इसमें ग्रीन टी है जो ओपन पोर्स को श्रिंक कर देता है, एक्ने मार्क्स एंड एक्ने को रिड्यूस कर देता है एंड ये ऑयल को भी कंट्रोल करता है। स्किन रिफ्रेश एंड हाइड्रेट हो जाती है। अगर आपकी oily skin है तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। मैं इसको अपने पाम में लेके अपने फेस पे पैट करूँगी ताकि वो अच्छे से स्किन में अब्जॉर्ब हो जाए एंड जो रिमेनिंग होगा उसे अपने हाथों पे अप्लाई कर लूँगी। Then मैं डर्मा को ten percent niacinamide face serum use करती हूँ। इसको मैं एक साल से यूज़ कर रही हूँ एंड अभी तक मैं इसकी सेकंड बॉटल यूज़ कर चुकी हूँ। आपको अपने skincare routine में नायासिनामाइड को इंक्लूड करना चाहिए। अगर आपको एक्ने मार्क्स है, एक्ने है, रेडनेस है या अनइवन टेक्सचर है तो उसको रेगुलर यूज़ करने से वो सब कम हो जाएंगे। मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा एक्ने, एक्ने मार्क्स थे तो उसको रेगुलर यूज़ करने से वो सब रिड्यूस हो गए। एंड जब मेरी स्किन बहुत ज़्यादा डल या अनइवन होती है तो मैं डर्मा को विटामिन सी सीरम यूज़ कर लेती हूँ, बट अभी मैं नायासिनामाइड वाला सीरम ही यूज़ कर रही हूँ अपने A M and P M routine में। Then मैं doctor Sheth Gulab and glycolic oil free moisturiser use करती हूँ। इसको भी मैं पूरा ख़त्म कर चुकी हूँ। ये स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज एंड हाइड्रेट कर देता है, स्किन को एक्सफोलिएट करता है, इरिटेशन को काम करता है, अगर रेडनेस हो रही है तो उसे ट्रीट करता है, स्किन को सूद भी कर देता है। अगर आप इसको यूज़ करते हो तो आपको एक मंथ में ही रिजल्ट दिख जाएंगे एंड बहुत ही कम अमाउंट में ये मेरे पूरे फेस को कवर कर लेगा। एंड मैं अच्छे से मसाज करूँगी जब तक मॉइस्चराइजर स्किन में अब्जॉर्ब नहीं हो जाता। आपको अपना स्किन केयर हर तीन से चार महीने बाद चेंज करना चाहिए। अगर आप चेंज नहीं करोगे तो स्किन में आपको कोई चेंजेस नहीं दिखेंगे। Then मैं quench dark circle under eye cream use करती हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स हो रहे हैं, पफीनेस हो रही है तो आप इसे यूज़ करना। Fine lines and puffiness reduce हो जाएगी and under eye area intensely hydrate हो जाता है इसको यूज़ करने के बाद। इसे मैं अपने A M and P M routine में फॉलो करती हूँ। Then मैं डर्मा को one percent hyaluronic sunscreen aqua gel use करती हूँ। ये मेरी सेकेंड या थर्ड ट्यूब है। ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए सूटेबल है, चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, ड्राई हो या कॉम्बिनेशन हो।
इसमें एस पी एफ फिफ्टी है, P A four time plus है, ये U V A U V B rays से प्रोटेक्ट करेगा, प्लस ब्लू लाइट से भी प्रोटेक्ट करेगा। ब्लू लाइट हमारी टीवी से आती है, फ़ोन से आती है, लैपटॉप से आती है, जो हमारी स्किन को डैमेज कर सकती है। तो सनस्क्रीन आपको डेली बेसिस पे अप्लाई करनी चाहिए, चाहे आप घर पे हो या बाहर जा रहे हो। बट सनस्क्रीन मेरी कोई फिक्स नहीं है, मेरे हाथों में जो भी सनस्क्रीन आती है मैं वो यूज़ कर लेती हूँ। बट मेरी फेवरेट ये one percent hyaluronic sunscreen aqua gel and एक अल्ट्रा लाइट सनस्क्रीन है डर्माको की, जिनको मैं रीपर्चेज़ करती रहती हूँ। देन मैं डॉट इन की gloss boss lip balm use करती हूँ। ये बहुत हाइड्रेटिंग लिप बाम है एंड इसमें टिंट भी है। ये ड्राई लिप्स को मॉइस्चराइज कर देता है एंड इसमें एस पी एफ थर्टी है जो सन से भी प्रोटेक्ट करेगा and lips soft and smooth हो जाएंगे। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कर देना।